आजादी के बाद भी गुलामी में जी रहे हैं खैरा गाउं के ग्रामीड आईए आज हम आपको लेकर चलते हैं मद्य परदेश के नवीन जिला मौगंज जहां मुख्याले से लगवग 10 किलोमीटर के लोग जी रहे हैं गुलामी भरी जिंदगी पीने को पानी नहीं चलने को सड़क नहीं और सासकी कर्मचारी मासा अल्ला है यहां आपको गाउं के अंदर ना तो सड़क मिलेगी ना पानी मिलेगा और ना ही सरकार के योजनाओं का लाव मिलेगा यहां अगर कुछ मिलने वाला है तो है सिर्फ और सिर्फ सरकार के प्रतिनाराजगी इसके सिवा और सायब यहां कुछ है ही नहीं चलिए देखते हैं माउगंज की इस खास कबर को रिपोर्टर आस्तो सुकल के साथ क्या मिलते है खाने को खिचड़ी के सिवा कुछ नहीं मिलता है पढ़ाई होती स्कूल में क्या पढ़ाय जाता है सब कुछ पढ़ाय जाता है इसकूल कैसे आती स्कूल आने के लिए रोड है कि नहीं है कि त放ब पढ़ती हो कि इसकूल का नाम क्याyour जिसी स्कूल पढ़ती ओ इस के तेसी बोलो ठेव एफ्र नंबर तीन कोंप चास कि स्कूल पढ़ते हो अभी तुम्हारा ओलम्पियाड में सेलेक्शन हुआ है, टॉप 3 में आये थे तुम, तुम्हारे स्कूल में तीनी बच्चे हुए हैं, कैसा लग रहा है तुमको, अच्छा लग रहा है, पढ़ाई घर में भी करते थे, ट्यूशन बगार पढ़ते थे, इस सिर्भी स्कूल के अगे की तैयारी तुम्हारी कैसी चल दए, जो तुम्हारा अभी डिस्टिक लेभल में एकजाम हो ना है, इस बिस्टिक लेभल एकजाम हो चुका है, डिसरील अभी नहीं आये अच्छ में मिला भर स्खाना क्या ही थी अब यहां खाना नहीं लगा क्या पर होगी भर गया थे जार किससे पुछे गया थे पूल वाले बेज़ यह अपने से अपने से गई इसको भंटी बजिद शली लेशी निए जोच क्या मिलता है खाने जोगा निए दाल चावरबास दाल चावर सब्जी खाना अच्छा रहता है विजावाच खाइमा एं दाल चावर सब्जी के लावब कुछ निए पिजड़ी मिल जाची तो यह के लावब कुछ निए अब पढाई लिखाई पढ़िया होगी जिकत बास्वे मारत तो मिया ही आई और इसको बढ़ते हैं अच्छा खाना निला है अच्छा नहीं मिला अच्छाना बना ही नहीं है अच्छाना बना था कि आज कहीं बना जान सेतम हो गया कि अ है है अ है आइ यो दोटाइब रहा पांटार अभी दाल चावाल कमी जड़ी इसके लाव और पुछ निल्का अ आँ अ है राजमों नहीं जोतित्वा प्राही योटी आज खाना जिया तो इसलिए खाना नहीं दिला रोज क्या मिलता है तुम्हें दाल चावरों पुछ नहीं कि ऐसे दाल चाहर और सबस्की इसके लाब कुस्टी पृष्णि के राजों ओज मां इसनी तुम्हें बनाही अधिन वाई दिष्ण नशियरा बंढ़ी अ कि रारी के साम होती है अधि良ते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें